Hello friends, मैं हूं अनुज और आप देख रहे हैं top 10 विद अनुज। और आज मैं आपको बताने वाला हूं भारत की टॉप 10 universities के बारे में। ब्रिक्स संस्था दुनिया की सबसे उभरती हुई संस्था है, जिसने हाल ही में 5 देशों की top universities की लिस्ट निकाली है, जिसमें कि भारत, रूस, चाइना, ब्राजील, श्रीलंका शामिल है। इसमें लगभग 30% भारत की universities हैं। तो इसी के आधार पर हम आपके लिए लेकर आए हैं भारत की वो top 10 universities जिसमें कि हर एक स्टूडेंट पढ़ने की ख्वाहिश रखता है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस लाल बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए लाता रहता हूं ऐसी टॉप 10 इंटरेस्टिंग वीडियोस। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी लिस्ट स्टार्ट होती है यूनिवर्सिटी ऑफ calcutta से। calcutta यूनिवर्सिटी की स्थापना 1857 में की गई थी और यह delhi यूनिवर्सिटी के बाद दूसरी बहुआयामी यूनिवर्सिटी है। calcutta यूनिवर्सिटी का दावा है कि इसके पास भारत का सबसे बड़ा नैनो साइंस और नैनो टेक्नोलॉजी सेंटर है। 9वें नंबर पर है IIT Guwahati. Indian Institute of Technology Guwahati की स्थापना साल 1994 में भारतीय सरकार ने की थी। यह पूर्वी भारत के ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे guwahati शहर में स्थित है। IIT जी की ब्रिक्स रैंक 50 है और एशिया में इसकी रैंक 98 है। इस यूनिवर्सिटी में 5 रिसर्च सेंटर भी है, जिसमें energy, environment, educational technology, nano technology, mass media communication और इंस्ट्रूमेंट फैसिलिटीज है। 8वें नंबर पर है university of Delhi. University of Delhi Bharat की उन चंद universities में से एक है जो टेक्निकल डिग्री में फोकस्ड नहीं है और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली को भारत की सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटी माना जाता है। इसकी स्थापना 1922 में की गई थी। दिल्ली यूनिवर्सिटी की ब्रिक्स रैंक 46 है और एशिया में यह 91 नंबर पर है। इस यूनिवर्सिटी में लगभग 3 लाख विद्यार्थी विभिन्न प्रकार से शिक्षा प्राप्त करते हैं। यह university chemistry, geology, history, sociology और जूलॉजी में पूर्णकालीन डिग्री प्रदान करती है।
सातवें नंबर पर है IIT roorkee. IIT roorkee Bharat के सबसे पुराने संस्थानों में से एक है, जिसकी स्थापना 1847 में एक सिविल इंजीनियरिंग college के रूप में हुई थी और साल 2001 में इसे आईआईटी का दर्जा दे दिया गया था। आईआईटी roorkee की ब्रिक्स रैंक 43 है और एशिया में इसकी रैंकिंग 92 है। यह यूनिवर्सिटी उत्तराखंड राज्य के roorkee में स्थित है। आईआईटी roorkee अपने साइंस और इंजीनियरिंग प्रोग्राम के अलावा सोशल साइंस और मैनेजमेंट डिग्री भी देती है। छठे नंबर पर है आईआईटी kharagpur. आईआईटी kharagpur की स्थापना साल 1951 में साइंस और इंजीनियरिंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के रूप में हुई थी, जो जल्दी एशिया की अग्रणी यूनिवर्सिटी के रूप में स्थापित हुई। आईआईटी kharagpur की ब्रिक्स रैंक 24 है और एशिया में इसकी रैंकिंग 67 है। आईआईटी kharagpur भारत की सभी आईआईटीज में सबसे बड़ी, जो करीब 2000 एकड़ में फैली हुई है और इस संस्थान में करीब 8000 विद्यार्थी पढ़ते हैं। पांचवें नंबर पर है Indian Institute of Tech Madras. IITM भी भारत की सबसे बड़ी और top universities में से एक है। IITM की स्थापना साल 1959 में की गई थी और इसी साल IIT kanpur की भी स्थापना हुई थी। ब्रिक्स रैंकिंग में IITM 20वें स्थान पर है और एशिया में इसकी 56वीं रैंकिंग है। IITM का कैंपस लगभग 600 एकड़ में फैला हुआ है और इसमें लगभग 8000 स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। चौथे नंबर पर है Indian Institute of Tech Kanpur. IIT Kanpur की स्थापना IIT Bombay के बनने के एक साल बाद ही हुई थी। IIT kanpur BRICS ranking में 18वें नंबर पर है और एशिया में 58वें नंबर पर है। IIT kanpur में करीब 7000 स्टूडेंट पढ़ते हैं और अन्य IIT की तरह इसका फोकस भी इंजीनियरिंग और साइंस पर ही रहता है। तीसरे नंबर पर है Indian Institute of Technology Bombay. IIT Bombay Bharat की दूसरी सबसे प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी मानी जाती है। IIT Bombay BRICS rank में 16वें नंबर पर है और एशिया में इसकी रैंकिंग 46वें नंबर पर है। टेक्निकल संस्थान होने के बावजूद IIT Bombay arts और अन्य कोर्स भी कराता है। IIT Bombay की स्थापना साल 1958 में मुंबई के पवई इलाके में हुई थी और वर्तमान में इसमें लगभग 8000 विद्यार्थी पढ़ रहे हैं।
दूसरे नंबर पर है Indian Institute of Technology Delhi. IIT Delhi की स्थापना साल 1961 में एक इंजीनियरिंग college के रूप में हुई थी और जल्द ही IIT Delhi ने भारत की top universities में अपना ऊंचा स्थान प्राप्त कर लिया। ब्रिक्स रैंकिंग में यह 13वें नंबर पर है और एशिया में इसे 42वां स्थान प्राप्त है। यह यूनिवर्सिटी दिल्ली में हौज खास के निकट स्थित है। पहले नंबर और टॉप पर है Indian Institute of Science Bangalore. Indian Institute of Science Bangalore BRICS ranking में भारत की सबसे अग्रणी यूनिवर्सिटी है। Indian Institute of Science Bangalore जो कि ब्रिक्स लिस्ट में 5वें नंबर पर है और qs की एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में 34 नंबर पर है। Indian Institute of Science Bharat की top universities में से एक है जो अपनी टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग में रिसर्च में जानी जाती है। यह यूनिवर्सिटी बेंगलोर सिटी में स्थित है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस लगभग 400 एकड़ में फैली हुई है और इसमें करीब 40 डिपार्टमेंट है।
उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। जैसी भी लगी हो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आप लोगों से बहुत बहुत निवेदन है, अगर जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए लाता रहता हूं ऐसी top 10 interesting videos. So friends good bye, मिलते हैं अगली वीडियो में।